नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस चैनल Review Bazaar में। दोस्तों सबसे पहले तो आप सभी को बहुत बहुत बधाइयाँ कि हमारी एयरफोर्स टीम ने आज पुलवामा हमले का बदला ले लिया है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मास महाराजा Ajay Devgn सर की फिल्म टोटल धमाल के पाँचवें दिन के box Office Collection के बारे में और जानने वाले हैं कि इस फिल्म ने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर कितने करोड़ की कमाई कर ली है। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं, देखते रहिएगा पूरा वीडियो। और जिन लोगों ने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको बॉक्स ऑफिस और बॉलीवुड की न्यूज़ मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सुपरस्टार Ajay Devgn, Anil Kapoor, Madhuri Dixit और धमाल गैंग से सजी इस फिल्म को Indra Kumar ने डायरेक्ट किया है, जो कि एक एडवेंचरस कॉमेडी फिल्म है। दोस्तों बता दें कि इस फिल्म को काफ़ी पसंद किया जा रहा है, हर वर्ग का इंसान इस फिल्म को काफ़ी पसंद कर रहा है और यह फिल्म काफ़ी अच्छी कमाई कर रही है। जी हाँ दोस्तों, अगर बात करें इस फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस के बारे में तो दोस्तों पहले हम लोग जान लेते हैं इस फिल्म का all India net box office collection, जिसमें इस फिल्म ने अपने पहले दिन कमाए थे सोलह करोड़ पचास लाख रुपए, जो कि नॉन हॉलीडे कॉमेडी फिल्मों में सबसे बड़ी ओपनिंग है। वहीं इस फिल्म के दूसरे दिन के कलेक्शन रहे थे तेईस करोड़ रुपए और अपने तीसरे दिन के कलेक्शन रहे थे पच्चीस करोड़ पचास लाख रुपए। दोस्तों इस तरह से इस फिल्म ने अपने तीन दिनों में कमा लिए थे चौंसठ करोड़ रुपए। वहीं अगर बात करें इस फिल्म के हम लोग चौथे दिन के बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस के बारे में तो दोस्तों आपको बता दें कि चौथा दिन फिल्मों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है, क्योंकि वर्किंग डे होने के बाद इन फिल्मों के कलेक्शन काफ़ी कम आते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर Ajay Devgn सर की फिल्म टोटल धमाल ने अपने चौथे दिन काफ़ी अच्छा होल्ड करके रखा है और कमा है नौ करोड़ पिचासी लाख रुपए, जो कि एक काफ़ी अच्छी कमाई है। जी हाँ दोस्तों, नौ करोड़ पिचासी लाख के साथ इस फिल्म का जो टोटल कलेक्शन है वो हो चुका है चौहत्तर करोड़ रुपए और यह फिल्म हो चुकी है चार दिनों में ही सुपरहिट। वहीं अगर बात करें इस फिल्म के हम लोग पांचवें दिन के बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस के बारे में तो दोस्तों इस फिल्म के पांचवें दिन की ऑक्यूपेंसी भी काफ़ी अच्छी है और यह फिल्म आज अपने पांचवें दिन भी तकरीबन आठ से नौ करोड़ रुपए की कमाई कर रही है, जिससे कि इस फिल्म का टोटल कलेक्शन हो चुका होगा तिरासी करोड़ रुपए। अगर बात करें दोस्तों इस फिल्म के हम लोग world wide box office collections के बारे में तो दोस्तों इस फिल्म ने ऑल इंडिया ग्रॉस पर अपने चार दिनों में कमा लिए थे छियासी करोड़ रुपए। वहीं अगर बात करें इस फिल्म के हम लोग पांचवें दिन के कलेक्शंस के बारे में, जो कि आने वाले हैं तकरीबन दस से ग्यारह करोड़ रुपए के, जिससे कि इस फिल्म का ऑल इंडिया ग्रॉस कलेक्शन हो चुका होगा तकरीबन संतानवे करोड़ रुपए। वहीं अगर बात करें इस फिल्म के ओवरसीज बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस के बारे में तो दोस्तों इस फिल्म ने ओवरसीज चार दिनों में कमा लिए हैं तीस करोड़ रुपए, जिससे कि इस फिल्म का जो टोटल कलेक्शन है वो हो चुका है एक सौ सत्ताईस करोड़ रुपए। और दोस्तों ये फिल्म हो चुकी है सुपरहिट, क्योंकि इस फिल्म का बजट है मात्र एक सौ पंद्रह करोड़ रुपए। तो दोस्तों आपको ये फिल्म कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आपको क्या लगता है दोस्तों ये फिल्म दो सौ करोड़ के क्लब में कितने दिनों में शामिल होगी, दस दिनों में या पंद्रह दिनों में, हमें ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।